हेलो एवरीवन, आज हम क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर सिक्स त्रिभुज स्टार्ट करेंगे। इसकी हम एक्सरसाइज छः दशमलव एक हल करेंगे। त्रिभुज किसे कहते हैं? तीन सरल रेखाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। ये तीन सरल रेखाएँ हैं। जब हम इन तीनों रेखाओं को आपस में मिलाएँगे तो जो आकृति बनती है वह क्या कहलाएगी? त्रिभुज। ये भी तीन रेखाएँ हैं, मान लो। इसमें भी तीन सरल रेखाएँ हैं, लेकिन यह त्रिभुज नहीं है। तीन सरल रेखाओं से घिरी हुई आकृति जो आपस में रेखाएँ मिली हुई हो, आकृति घिरी हुई हो, उसे क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज के ये हमारा क्या होगा? ए बी सी। मान लो ये एक हमारा त्रिभुज है। इसमें कितने शीर्ष हो गए? ए बी और सी, ये त्रिभुज के तीन शीर्ष हैं। त्रिभुज के तीन शीर्ष होते हैं। और कोण ए, कोण बी, कोण सी, त्रिभुज के तीन कोण हैं और तीनों कोणों का योग कितना होता है? 180 अंश। त्रिभुज के तीन कोण होते हैं और तीन भुजाएँ होती हैं। और कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी का मान कितना होगा? 180 अंश। एक त्रिभुज में तीनों कोणों का योग योग का मान कितना होगा? 180 अंश। तीन सरल रेखाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज में तीन शीर्ष होते हैं और तीन संगत तीन भुजाएँ होती हैं। इनसे मिलकर एक त्रिभुज बनता है। अब आते हैं समरूप आकृतियों पर। समरूप आकृतियाँ क्या होती हैं? वे आकृतियाँ जो दिखने में समान हो, समान रूप की हो, उन्हें हम समरूप आकृतियाँ कहते हैं। जैसे ये एक बड़ा वृत्त है और ये एक छोटा। ये दिखने में कैसे हैं? ये भी बड़ा गोला है, ये छोटा गोला है। इनके आकार में तो फ़र्क है, लेकिन ये दिखने में एक समान लग रहे हैं, यानी कि समरूप हैं, समान रूप के हैं, इसलिए ये समरूप आकृतियां हैं। इसे इस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। इसी प्रकार ये एक बड़ा वर्ग है, ये छोटा, ये भी आकार में तो एक जैसे हैं, आकार में अलग अलग हैं, लेकिन आकृति में समान है, यानी कि समान दिख रहे हैं, इसलिए ये भी क्या हुए? समरूप हुए। त्रिभुजों की समरूपता। इस चैप्टर में हम त्रिभुज के बारे में पढ़ेंगे तो त्रिभुजों की समरूपता के बारे में भी जान लेते हैं। त्रिभुजों की समरूपता। त्रिभुज की समरूपता के दो नियम हैं। नियम नंबर एक, कोई त्रिभुज समरूप तभी कहलाएगा तब उसमें उसके संगत कोण बराबर होने चाहिए और संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होनी चाहिए। नंबर एक, संगत कोण बराबर होने चाहिए। तो वह त्रिभुज समरूप कहलाएंगे। और नंबर दो, संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होनी चाहिए। तब दो त्रिभुज समरूप कहलाएंगे। ये एक माना ये एक त्रिभुज है, ए बी और सी। ये एक बड़ा त्रिभुज है, इसको हमने मान लिया डी ई एफ। कोण ए, कोण बी, कोण सी, कोण डी, कोण ई और कोण एफ।
यानी संगत कोण बराबर होना चाहिए। कोण ए बराबर कोण डी, कोण बी बराबर कोण ई और कोण सी बराबर कोण एफ। माना ये तीस अंश है, ये साठ और ये त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी। जब साठ और तीस नब्बे, तो ये हमने मान लिया नब्बे अंश। इसी प्रकार ये भी तीस होगा, तब ये एक दूसरे के समरूप कहलाएंगे। साठ और नब्बे अंश। ये हम और दूसरे दूसरा नियम क्या है कि संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होनी चाहिए। ये दो, तीन और चार, मान ले ये दो सेंटीमीटर है, ये तीन सेंटीमीटर है और ये चार सेंटीमीटर है। तो जब ये दो है तो ये कितनी होनी चाहिए, ये इससे बड़ा है तो ये चार, छः सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर। कोण ए बराबर कोण डी तीस डिग्री, तीस अंश। कोण ए बराबर कोण डी बराबर कितना, तीस अंश। कोण बी बराबर कोण ई साठ अंश और कोण सी बराबर कोण एफ नब्बे अंश। तीनों का योग कितना हो गया, एक सौ अस्सी डिग्री। ये नियम नंबर एक। अब दूसरा कि संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होनी चाहिए। ए बी बटा डी ई कितना हमारा, ए बी कितनी है हमारी, ए बी दो और डी ई चार सेंटीमीटर। दो बटा चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, एक बटा दो अनुपात आ गया। इसी प्रकार बी सी बटा ई सी कितनी है, तीन और छः, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, एक बटा दो और सी डी बटा सी ए चार बटे आठ, चार एकम चार, चार दूनी आठ, एक बटा दो। भुजाओं का अनुपात भी हमारा समान है, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो ये हमारे त्रिभुज ए बी सी हैं और डी ई एफ हैं, ये समरूप हैं, आपस में समरूप हैं, यानी समान आकार के हैं। समबाहु त्रिभुज की समरूपता। समबाहु त्रिभुज कैसे होते हैं? जिनकी तीनों भुजाएं समान होती हैं, यानी जो तीन ये सरल रेखाएं हैं, ये इनकी लंबाई समान होती है, वे समबाहु त्रिभुज कहलाते हैं। समबाहु त्रिभुज दो हमने समरूपता, हमने एक त्रिभुज ये लिया ए बी सी, ये भी दो, दो और दो सेंटीमीटर मान लिया हमने। इसी प्रकार एक त्रिभुज हमने ये ले लिया, माना A B C, A B C, इस इसमें ये कितनी है, ये मान लो हमने ये ले लिया चार सेंटीमीटर, ये भी चार सेंटीमीटर, ये भी चार सेंटीमीटर। तो जो समबाहु त्रिभुज हैं उनमें अगर हम किसी भी उस उसका भुजा का अनुपात निकालेंगे तो दो कम दो, दो दूनी चार, एक दशमलव दो, एक बटा दो, एक बटा दो और एक बटा दो आएगा। और समबाहु त्रिभुज के तीनों कोण समान होते हैं, साठ डिग्री, ये भी साठ और ये भी। इसी प्रकार ये साठ अंश, साठ अंश और ये साठ अंश। तो ये आपस में कैसे हुए? समरूप। सभी समबाहु त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं। सभी समबाहु त्रिभुज कैसे होते हैं? समरूप।
ये तो हो गई त्रिभुजों की समरूपता। हमने कक्षा नौ में एक और चीज़ पढ़ी थी, सर्वांगसम। उसके बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। सर्वांगसम, सर्वांगसम का मतलब होता है जो जिसके अंग समान होते हैं, यानी कि वे बिल्कुल दिखने में समान होते हैं। जैसे ये हमने एक तो ये वृत्त ले लिया और एक ये, ये दोनों कैसे हैं दिखने में? बिल्कुल एक समान है, एक आकृति के हैं। और अगर हम इनकी यहाँ से त्रिज्या नापेंगे तो वो भी एक समान होगी। तब ये त्रिभुज ये वृत्त क्या कहलाएंगे? सर्वांगसम कहलाएंगे। इसे इस चिन्ह से प्रदर्शित करती हैं। ऐसे वृत्त यानी जिनकी त्रिज्या समान हो सर्वांगसम कहलाते हैं। ऐसे वृत्त जिनकी त्रिज्या समान हो क्या कहलाते हैं? सर्वांगसम कहलाते हैं। यानी जब दो वृत्त आपस में समान हो, उनकी त्रिज्याएं समान हो, कोई भी दो चीज समान हो तो वह क्या कहलाएंगे? सर्वांगसम कहलाएंगे। और समरूप त्रिभुज जिनके संगत कोण बराबर हों और भुजाओं का अनुपात एक समान हो, वे समरूप त्रिभुज कहलाते हैं। प्रश्नावली 6.1, प्रश्न नंबर 1, कोष्ठकों में दिए शब्दों में से सही शब्दों का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों को भरिए। सभी वृत्त कैसे होते हैं? सर्वांगसम या समरूप? इसमें आएगा समरूप, यानी सभी वृत्त समरूप होते हैं। सर्वांगसम कौन से वृत्त होते हैं? जिनकी त्रिज्याएं समान होती हैं। जैसे यह ये छोटा वृत्त है, ये बड़ा, ये इनकी त्रिज्याएं समान होंगी? नहीं, असमान होंगी, इसलिए ये सर्वांगसम तो नहीं है लेकिन समरूप है, यानी कि दिखने में समान है। सभी वृत्त कैसे होते हैं? समरूप होते हैं। यहाँ पर क्या आएगा? समरूप।
नंबर दो, सभी वर्ग होते हैं। इसमें खाली स्थान में आएगा समरूप। सभी वर्ग समरूप होते हैं। वर्ग की त्रिज्या नहीं होती है, वे देखने में तो एक समान होते हैं, तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, सभी वर्ग समरूप होते हैं। यहाँ पर समरूप भर देंगे। नंबर तीन, सभी त्रिभुज समरूप होते हैं। हमने अभी पढ़ाया कि सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। इसमें क्या आ जाएगा, समबाहु। नंबर चार, भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं यदि यदि उनके संगत कोण बराबर हों। इसमें क्या आएगा, बराबर, और उनकी संगत भुजाएँ समानुपाती हों। समानुपाती यानी एक अनुपात में हो। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित युग्मकों के दो भिन्न भिन्न उदाहरण दीजिए। समरूप आकृतियाँ, और दूसरा है ऐसी आकृतियाँ जो समरूप नहीं है। क्वेश्चन नंबर दो, एक तो समरूप आकृतियाँ। समरूप आकृतियाँ कौन सी होती हैं? जो देखने में एक समान होती हैं। एक तो उदाहरण इसका यही है कि ये हमने बड़ा वृत्त लिया और ये छोटा वृत्त लिया, ये कैसी है, समरूप आकृतियाँ हैं। और दूसरा हम ले सकते हैं त्रिभुज। ये बड़ा त्रिभुज और जिसकी भुजाओं की लंबाई ज़्यादा है, और ये ए बी सी त्रिभुज, ये इसके तीस तीन शीर्ष हैं और ए बी सी ये भी समरूप हैं। वृत्त, और ये हमने दो उदाहरण ले लिए त्रिभुज। अब दूसरा है ऐसी आकृतियाँ जो समरूप नहीं है। सेकंड पार्ट, ऐसी आकृतियाँ जो दिखने में समान ना हो। इसमें एक तो हमने वृत्त ले लिया और एक त्रिभुज। ऐसी आकृतियाँ जो दिखने में समरूप नहीं है, इनके रूप अलग अलग हैं। ये एक गोला है, यानी कि एक स्थान को गोल रूप में घेरता है और ये तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। या एक वृत्त और एक त्रिभुज आपस में समरूप नहीं होते। यहाँ पर लिख देंगे एक वृत्त और एक त्रिभुज समरूप नहीं होते, यानी समान रूप के नहीं हैं।
और दूसरा उदाहरण क्या है इसका? तो ए बी। दूसरे उदाहरण में हम ले लेंगे एक समद्विबाहु त्रिभुज और एक समबाहु त्रिभुज, या फिर एक बड़ा वर्ग और एक वृत्त। ये वर्ग है और ये वृत्त है, ये भी आपस में वर्ग कह लें या चतुर्भुज कह लें, समरूप नहीं है। एक चतुर्भुज और एक वृत्त समरूप नहीं होते। ये हमने दो उदाहरण ले लिए। ये इसका क्वेश्चन नंबर दो का एक आंसर ये आ गया और एक ये। प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन में क्या है? बताइए कि निम्नलिखित चतुर्भुज समरूप हैं या नहीं है। एक इसमें चतुर्भुज दिया हुआ है S R P Q, S P Q R और दूसरा है ए बी सी और डी। इसमें जो हम पहले सबसे पहले देखेंगे जो भुजाओं का अनुपात है एक दशमलव पाँच और तीन सेंटीमीटर, तो इसे हम सॉल्व करते हैं। एक चतुर्भुज तो ये दिया हुआ है एस पी क्यू और आर. इसमें कितनी भुजाएं दी हुई हैं? एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ये भी और सब, और एक दिया हुआ है वर्ग ए बी सी और डी, ये भी तीन सेंटीमीटर दी हुई है, ये भी। और चतुर्भुज में हमें पता है चारों कोण समकोण होते हैं, यानी सबका योग सबका मान नब्बे अंश होता है। और चारों कोणों का योग चतुर्भुज में वर्ग में तीन सौ साठ अंश होता है। इसमें तो ये नब्बे अंश नहीं है। सबसे पहले देखेंगे भुजाओं का अनुपात कितना आ रहा है, एक दशमलव पाँच बटा तीन, दशमलव हटाएंगे जीरो, पंद्रह एक पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, एक बटे दो, इन सब का निकालेंगे तो एक बटा दो ही आएगा। और संगत कोण बराबर नहीं है।
तो ये कैसे हैं? ये नब्बे डिग्री है। यहाँ पर लिख देंगे कोण पी बराबर नहीं है किसके? कोण ए। इसी प्रकार सारे देख लेंगे तो ये कैसे हुए, समरूप हैं या नहीं। इसमें लिख देंगे कि दिए हुए चतुर्भुज समरूप नहीं है, अतः दिए गए चतुर्भुज समरूप नहीं है। ये प्रश्न नंबर तीन का आंसर है। हमने तीनों प्रश्न हल कर लिए। आशा है आपको समझ में आए होंगे। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर करना। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।